बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी तो आज हमने करनी है exercise हमारे पास 3.1। इसका question नंबर हमने करना है 4, जिसमें उसने कहा है कि एक दुकानदार एक डिनर सेट को अठतीस सौ बावन रुपये में फ़रोख्त कर रहा है और उसके और सात फीसद नफ़ा हासिल किया है। अगर वो डिनर सेट चार हज़ार पचास रुपये में फ़रोख्त करे तो उसका कितना नफ़ा होगा। इसमें उन्होंने सबसे पहले दिया मैं डिनर सेट की कीमत फ़रोख्त वो है अठतीस सौ पचास रुपये और नफ़ा उन्होंने दिया है सेवन परसेंट। हमने क्या करनी है, कीमत ख़रीद इसकी मालूम करनी है। तो हम सबसे पहले लिखेंगे फ़र्ज़ किया कीमत ख़रीद, ये हमारे पास है सौ रुपये, हमारे पास नफ़ा है तो आपको पता है कि इस नफ़े में हम क्या करते हैं, प्लस कर देते हैं, तो हमारे पास हो जाएगा वन ज़ीरो सेवन। अब हमने कीमत ख़रीद मालूम करनी है तो इसलिए इसका हंड्रेड ऊपर आएगा, तो हम लगाएंगे हंड्रेड ओवर ये one zero seven multiply by ये जो हमारे पास टोटल अमाउंट है वो है अठतीस सौ बावन रुपये। इन दोनों को मल्टीप्लाई करके इस पर हम डिवाइड कर देंगे तो हमारे पास आ जाएगी छत्तीस सौ। ठीक है, ये हमारी निकली है कीमत ख़रीद। अब उसने एक और बात कही थी कि अगर वो यही डिनर सेट चार हज़ार पचास रुपये में फ़रोख्त करे तो उसको कितना नफ़ा निकलेगा। इसकी जो दूसरी कीमत ख़रीद है, कीमत फ़रोख्त है, वो है हमारे पास चार हज़ार पचास रुपये। अब हमने क्या करना है, ये जो चार हज़ार पचास है इसमें से हमने ये जो छत्तीस सौ है इसको माइनस कर देना है। तो चार हज़ार पचास माइनस छत्तीस सौ, इन दोनों को माइनस करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा चार सौ पचास रुपये। तो अब ये वाले जो चार सौ पचास है इसको लेंगे हम चार सौ पचास ओवर ये जो हमारे पास निकली है ये छत्तीस सौ। हमने नफ़ा निकालना है तो वो परसेंटेज में होता है तो हम परसेंट का हम हंड्रेड लगा देंगे। ये दो ज़ीरो दो ज़ीरो से कैंसिल हो जाएंगे, चार सौ पचास को हम छत्तीस पे डिवाइड कर देंगे तो हमारे पास आ जाएगा ट्वेल्व पॉइंट फाइव। इसको हम इस तरह से भी लिखते हैं ट्वेल्व वन ओवर टू, इस तरह से लिख लें या फिर इस तरह से लिख लें, ये दोनों आंसर हमारे ठीक हैं। आगे हमने करना है question नंबर फाइव। जी तो question नंबर हमारे पास फाइव है, वो कह रहा है कि बारह अशिया की कीमत फ़रोख्त जो है वो पंद्रह अशिया की कीमत ख़रीद के बराबर है, नफ़ा फ़ीसद मालूम करें। यानी कि उन्होंने कोई भी अमाउंट नहीं दी हुई, बस उन्होंने कहा है कि बारह अशिया की जो कीमत फ़रोख्त है वो पंद्रह अशिया की कीमत ख़रीद, सॉरी यहाँ पे ख़रीद आना है, कीमत ख़रीद के बराबर है, तो इनमें नफ़ा हमने क्या करना है, मालूम करना है। तो हम फ़र्ज़ कर लेते हैं बारह अशिया की कीमत फ़रोख्त जो है वो हमारे पास सौ रुपये है, तो पंद्रह अशिया की भी हम कह देते हैं कि सौ रुपये है। ठीक है, उसने कहा इन दोनों की कीमत जो है वो बराबर है, नफ़ा मालूम करें। तो इसके लिए हम करेंगे, तो पहले इसको कर लेते हैं, इसमें आएगा हंड्रेड ऊपर और ट्वेल्व बारह अशिया है तो बारह नीचे।
तो मल्टीप्लाई आ जाएगा पंद्रह के, ठीक है। ये बारह अशिया पंद्रह के इक्वल है और उसमें हमने नफ़ा ये हंड्रेड फ़र्ज़ किया है, ये लगा देना है। इन इन दोनों को मल्टीप्लाई करके इस पर डिवाइड करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा वन ट्वेंटी फाइव, ठीक है। अब हमने नफ़ा मालूम करना है तो नफ़ा मालूम करने के लिए हमारे पास होता है कीमत फ़रोख्त माइनस कीमत ख़रीद, माइनस होती है कीमत ख़रीद। देखें, जब हम कोई चीज़ सेल करते हैं तो हम देखते हैं कि हमने वो चीज़ कितने की ली है, ठीक है। अगर हम उससे ज़्यादा पैसों में कीमत उसको सेल कर देंगे तो हमारे पास आ जाएगी या नफ़ा उसका, ठीक है। अब हमें कैसे पता चलेगा कि हमने उसको ज़्यादा पैसों में सेल किया है या कम पैसों में सेल किया है? हम क्या करते हैं, जितने में की ली होती है उसमें से जितने की सेल हुई है वो हम माइनस कर देते हैं। तो ये हमारे पास निकली है कीमत फ़रोख्त, तो ये है 125 माइनस कीमत खरीद हमने फ़र्ज़ की थी कि सौ रुपये है। इन दोनों को माइनस करेंगे, जाहिर है 125 में से 100 माइनस कर देंगे तो 25 हमारे पास आंसर आ जाएगा। तो ये फीसद में इसको हम लगाएंगे तो ये 25%, ठीक है, ये हमारा नफ़ा निकल आया। नेक्स्ट हमने देखना है question number six. Question number six हमारे पास है कि कीमत खरीद का वन बाई नफ़ा वन बाई सिक्स नफ़ा हासिल करने के अगर पंखे को चौदह सौ सत्तर रुपये में फ़रोख्त किया जाए तो इसकी कीमत ख़रीद मालूम करें। हमने मालूम करनी है कीमत ख़रीद। फ़र्ज़ कर लेते हैं कि हमारे पास कीमत ख़रीद जो है वो है सौ रुपये, तो नफ़ा उसने कहा है कि हमारे पास है वन बाई सिक्स, तो ये one by six multiply by hundred, तो ये आ जाएगा हंड्रेड ओवर सिक्स। तो यहाँ पर प्लस हम लगा देंगे हंड्रेड, तो ये आ जाएगा इन सेवन हंड्रेड ओवर सिक्स। तो हमने इसमें कीमत ख़रीद मालूम करनी है तो हम हंड्रेड ऊपर लगाएंगे, ये वाला सेवन हंड्रेड, ठीक है, ये सिक्स नीचे मल्टीप्लाई डिवाइड हो रहा है तो इधर जाके ये क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है। इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा हमारे पास सिक्स हंड्रेड ओवर आ जाएगा सेवन हंड्रेड मल्टीप्लाई बाई ये जो हमारे पास टोटल अमाउंट है इसकी वो है चौदह सौ सत्तर पे, वन फोर सेवन ज़ीरो। ये ज़ीरो ज़ीरो से कैंसिल हो जाएगा, इन दोनों को मल्टीप्लाई करके सेवन पे डिवाइड कर देंगे तो हमारे पास आ जाएगा वन टू सिक्स ज़ीरो। ये हमारे पास आ गई इसकी कीमत ख़रीद।
Answer. Next question number seven है हमारे पास। उसने कहा है कि question number सेवन में एक आदमी ने एक अलमारी सेवन वन बाई टू फ़ी नफ़ा पर फ़रोख्त की। अगर वो उसको दो सौ नौ रुपये में फ़रोख्त करता तो उसे दो फीसद नुकसान होता। आदमी ने उसे कितने रुपए में ख़रीदा था? जी तो इसमें हमने दो चीज़ें मालूम करनी है। जी तो इसमें हमारे पास है कीमत फ़रोख्त, हमारे पास है दो सौ नौ रुपये, नुकसान हुआ इसका टू परसेंट, तो हमने कीमत ख़रीद जो है ये हमने फाइंड करनी है। तो हम कर लेते हैं कि फ़र्ज़ किया कीमत ख़रीद है हमारे पास, फ़र्ज़ किया हमारे पास जो कीमत फ़रोख्त है वो है सौ रुपये। कीमत ख़रीद, फ़र्ज़ किया कीमत ख़रीद है हमारे पास सौ रुपये, क्योंकि हमने कीमत ख़रीद फाइंड करनी है। तो उसका नुकसान हो रहा है तो हम करेंगे हंड्रेड माइनस टू, आ जाएगा हमारे पास नाइन्टी एट। तो हमने यहाँ पर फाइंड करना ही है कीमत ख़रीद, तो इसके लिए हम लगाएंगे हंड्रेड ऊपर नाइन्टी एट नीचे, मल्टीप्लाई बाय टोटल अमाउंट हमारे पास टू ज़ीरो नाइन। इन दोनों को मल्टीप्लाई करके इस पर डिवाइड कर देंगे, हमारे पास आ रहे हैं two one three point three. ये पॉइंट थ्री लगाएं या ना लगाएं हमारे अपनी मर्ज़ी है। ये हमारी आ गई कीमत ख़रीद। जी तो question नंबर हमने देखना है आगे एट। जी तो सवाल नंबर आठ है हमारे पास, कह रहा है कि तीन कुर्सियाँ चार सौ पचास रुपये फ़ी कुर्सी के हिसाब से ख़रीदी गई हैं। इनमें से एक दस फीसद नुकसान पर फ़रोख्त कर दी गई, जबकि दो बाकी कुर्सियों की कीमत फ़रोख्त पर फ़रोख्त किया जाए कि कुल नफ़ा बीस फ़ीसद हो जाए। हमारे पास एक कुर्सी की कीमत जो है वो चार सौ पचास रुपये है, तो तीन कुर्सियों की कीमत चार सौ पचास को हम तीन से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारे पास आ जाएगा तेरह सौ पचास रुपये। यानी कि तीन कुर्सियों की कीमत जो है वो हमारे पास है, कीमत ख़रीद है हमारे पास, ये हमारे पास है तेरह सौ पचास रुपये। तीन कुर्सियों की कीमत हमारे पास निकली है तेरह सौ पचास रुपये। तो फ़र्ज़ कर लेते हैं हमारे पास कीमत फ़रोख्त उसकी है वो सौ रुपये है, तो नुकसान हो रहा है उसको टेन परसेंट। तो हम हंड्रेड में से टेन को माइनस, नुकसान को हम माइनस करेंगे, सॉरी टेन को माइनस करेंगे तो आ जाएगा हमारे पास नाइन्टी। तो ये आ जाएगा ninety over hundred multiply by ये जो हमारे पास है एक कुर्सी की कीमत वो है चार सौ पचास रुपये। वन ज़ीरो वन ज़ीरो से कैंसिल हो जाएगा, ये वाला ज़ीरो इससे कैंसिल हो जाएगा, फोर्टी फाइव को हम नाइन से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारे पास आ जाएगा फोर ज़ीरो फाइव।
तो एक कुर्सी की कीमत है चार सौ पाँच रुपये। तो तीन कुर्सियों का आगे वो कह रहा है कि हमने देखना है तो उसको नफ़ा कितना निकलेगा उसके पास। वो ट्वेंटी परसेंट नफ़ा निकालना चाह रहा है, तो एक का ये निकला है उसको, ठीक है, कीमत फ़रोख्त हमारे पास ये निकल आई है। आगे हमने देखना है कि कीमत ख़रीद, फ़र्ज़ कर लेते हैं हमारे पास है कीमत ख़रीद। एक दफ़ा हमने इसको नफ़ा, नफ़े के लिए करना है और एक दफ़ा हमने इसको नुकसान के लिए, पहले हमने नुकसान के लिए किया था, अब हम नफ़े के लिए कर लेते हैं। सौ रुपये तो नफ़ा हुआ था, हो रहा है उसको कह रहा है कि ट्वेंटी परसेंट, तो हंड्रेड में हमने ट्वेंटी को क्या करना है, प्लस कर देना है, तो ये आ जाएगा हमारे पास वन ट्वेंटी। तो ये one twenty over hundred multiply by जो टोटल अमाउंट है वो है तेरह सौ पचास रुपये, ठीक है। इसको इससे काट देंगे, वन थर्टी फाइव को ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा सोलह सौ बीस रुपये। ये हमारे पास निकला है नफ़ा। तो अब ये वाली अमाउंट और ये वाली अमाउंट, दोनों जो अमाउंट्स हैं इन दोनों को हम माइनस कर देंगे कीमत फ़रोख्त निकालने के लिए। कह रहा है कि एक कुर्सी पर उसको दस परसेंट का नुकसान हुआ था, बाकियों पे वो बीस परसेंट जो है वो लेना चाह रहा है, नफ़ा लेना चाह रहा है, तो वो उनको कितने में फ़रोख्त करेगा। तो हम ये सोलह सौ बीस माइनस कर देंगे चार सौ पाँच में, तो हमारे पास आ जाएगा बारह सौ पंद्रह रुपये। ये उसको इतने में सेल करनी चाहिए, ठीक है, दो कुर्सियों की कीमत फ़रोख्त, ठीक है। पहला क्वेश्चन एक दफ़ा दोबारा से बता देती हूँ कि वो कह रहा है कि तीन कुर्सियाँ चार सौ पचास रुपये फ़ी कुर्सी के हिसाब से ख़रीदी गई हैं, इनमें से एक दस फीसद नुकसान पर फ़रोख्त हुई। पहले हम इतना सॉल्व कर लेते हैं। कुर्सी की कीमत है चार सौ पचास रुपये, ठीक है, तीन कुर्सियाँ हैं, उनकी कीमत चार सौ पचास को हम तीन से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारे पास आ जाएगा तेरह सौ पचास। तो तीन कुर्सियों की कीमत हमारे पास आ गई है तेरह सौ पचास रुपये। हमने इसकी कीमत फ़रोख्त मालूम करनी है तो हम लिख लेंगे फ़र्ज़ किया कीमत फ़रोख्त सौ रुपये है, नुकसान कह रहा है टेन परसेंट है, तो सौ में से हम टेन को माइनस कर देंगे, ये टेन है, ठीक है, तो हमारे पास आ जाएगा नाइन्टी। तो ये नाइन्टी ओवर हंड्रेड आ जाएगा मल्टीप्लाई बाय फोर फिफ्टी, जो उसने कहा था कि एक कुर्सी की कीमत है, एक कुर्सी पे उसको ट्वेंटी परसेंट नुकसान हुआ है ना, इसलिए हम यहाँ पर इसकी ये वाली अमाउंट लगाएंगे फोर फिफ्टी, ठीक है। तो इसको ज़ीरो ज़ीरो से कट गया, ये वाला ज़ीरो इससे कट गया, इन दोनों को हम मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा चार सौ पाँच रुपये। ये एक कुर्सी की कीमत फ़रोख्त है। नेक्स्ट है फ़र्ज़ किया कीमत फ़रोख्त उसकी दो कुर्सियों की जो कीमत फ़रोख्त है वो सौ रुपये है, नफ़ा लेना चाह रहा है वो उसमें ट्वेंटी परसेंट। तो हम लगाएंगे हंड्रेड में ट्वेंटी प्लस कर देंगे तो हमारे पास आ जाएगा वन ट्वेंटी। तो ये one twenty over hundred multiply by ये दो, ये जो उसकी टोटल अमाउंट है ये लगाएंगे। ये ज़ीरो ज़ीरो से कैंसिल हो जाएगा, ये वाला ज़ीरो इससे कैंसिल हो जाएगा। अगर आप नहीं भी कैंसिल करना चाह रहे ना, तो आप ये वाली अमाउंट को इसके साथ मल्टीप्लाई करें और हंड्रेड पे डिवाइड कर दें, आपका फिर भी आंसर निकल आएगा। तो ये हमारे पास आ जाएगा सोलह सौ बीस। अब दो कुर्सियों की कीमत जो है वो हमारे पास है सोलह सौ बीस रुपये और एक की है चार सौ पाँच रुपये। अब सोलह सौ बीस में से हम चार सौ पाँच माइनस कर देंगे तो हमारे पास आ जाएगा बारह सौ पंद्रह रुपये। अब ये वाले बारह सौ पंद्रह ही हमारी वो कीमत फ़रोख्त है जो इस पर उसने फ़रोख्त करनी है वो दोनों कुर्सियाँ। Thank you. अगर आपको इसके, इससे रिलेटेड दूसरे क्वेश्चन चाहिए पिछले वाले, तो आप दूसरी वीडियो को जाके देख लें।